नमस्कार दोस्तों, SUBHASH KI BAAT में एक सवाल है और मुझे लगता है कि इस समय देश में आप कौन सा देश राग गाने वाले हैं। क्या आप जब भी अपने देश को याद करेंगे तो किस तरह के गानों से याद करेंगे? क्या आप कहेंगे कि आई लव माई इंडिया, या आपके जुबान पे आएगा कि भारत का रहने वाला हूं, भारत की बात सुनाता हूं? दरअसल मैं ये क्यों कह रहा हूं, अभी हम देख रहे हैं कि हमारे देश में थोड़े दिन पहले जब हम चंद्रयान पे गए थे तो हमारे प्रधानमंत्री ने कहा था कि अब बहुत सारी कथाएं, मिथक, कहावतें बदल जाएंगी। और ये बात तय है कि जब चांद पे लोग चले गए तो उसके बाद एक गाना बड़ा मशहूर हुआ था कि चलो दिलदार चलो चांद के पार चलो। अभी हम
चलो दिलदार चलो चांद के पार चलो।
अभी हम चांद की बात से पूरी तरह उभरे भी नहीं है कि अब हमारे सामने सवाल है कि भारत या इंडिया, क्योंकि इस समय पूरे देश में ये चर्चा चल रही है। अगर हम गानों से अपनी बात, क्योंकि कोई देश जब कहीं पे प्रकट होता है तो वो अपनी कला, संस्कृति, साहित्य में प्रकट होता है। तो यदि हम सिनेमा के गानों को देखें तो भारत हमको जान से प्यारा है। I love, I love my India, सलाम इंडिया, हिंदुस्तान मेरी जान, भारत की बेटी, हमें भारत कहते हैं, ये बहुत सारे चक दे इंडिया, जाने क्या। तो कभी हम भारत कहते हैं, कभी इंडिया कहते हैं, कभी हिंदुस्तान कहते हैं।
भारत ये रहना चाहिए।
हमने सुना था एक है भारत, सब मुल्कों से नेक है भारत।
कहते हैं हमको प्यार से इंडिया वाले।
हम तरह-तरह से अपने देश को याद करते हैं। तो अभी हमारे देश में ये बहस चल रही है कि जो संसद का विशेष सत्र बुलाए जाने का कारण क्या है, इसकी चर्चा अभी विपक्षी दलों के माथे पे सिकन डाले थी कि इस चर्चा में एक मुद्दा और जुड़ चुका है। मुद्दा यह है कि अब इंडिया और भारत में से सिर्फ एक को ही देश के नाम से और पहचान के रूप में प्रतिष्ठित किया जाए। अर्थ यह है कि क्या अब भारत इंडिया नहीं रहेगा या अब इंडिया भी भारत ही रहेगा।
इस पे जोर चर्चा यही है कि अब देश के नाम के साथ ही पहचान के रूप में सिर्फ भारत शब्द का ही उपयोग किया जाएगा। इस बात को बल मिलता है राष्ट्रपति भवन द्वारा जी ट्वेंटी के लिए जो शिखर सम्मेलन में रात्रि भोज के लिए जो निमंत्रण पत्र भेजा गया, इसमें प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की जगह प्रेसिडेंट ऑफ भारत लिखा गया है। विपक्ष ने चुपके से देश के नाम बदलने के केंद्र सरकार पर जो कार्रवाई है उस पर आरोप लगाया। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता जयराम रमेश ने यह कहा है कि यह संविधान के खिलाफ है। अब अटकलें यह भी लगाई जाने लगी कि क्या 18 से 22 सितंबर तक जो संसद का विशेष सत्र बुलाया जा रहा है, वो क्या देश के नाम और पहचान के लिए इंडिया की जगह भारत शब्द के प्रयोग को आधिकारिक और विधिक और संवैधानिक मान्यता दिलाने के लिए है। इंडिया के स्थान पर भारत नाम के उपयोग को लेकर शुरुआती पृष्ठभूमि तभी बनती दिख, दिखने लगी थी जब राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ यानी आरएसएस के सरसंचालक मोहन भागवत ने हाल ही में एक कार्यक्रम में लोगों से अपील की थी कि वे इंडिया की जगह भारत नाम का इस्तेमाल करें। उन्होंने कहा था कि इस देश का नाम सदियों से भारत है, इंडिया नहीं, इसलिए हमें भारत नाम का ही इस्तेमाल करना चाहिए। जुलाई में संपन्न हुए संसद के मानसून सत्र में भी भाजपा सांसद नरेश बंसल ने राज्यसभा में देश के नाम इंडिया से बदलकर भारत किए जाने की मांग उठाई थी। उन्होंने कहा था कि इंडिया नाम औपनिवेशिक गुलामी का प्रतीक है। देश का असली नाम भारत है, जिसकी जड़ें प्राचीन संस्कृत ग्रंथों में हैं। देश की आज़ादी के बाद संविधान सभा की बैठक के दौरान देश के नाम को लेकर काफ़ी चर्चा हुई थी, जिसमें कई सुझाव आए थे। सदस्यों ने भारत, भारतवर्ष, हिंदुस्तान जैसे कई नाम सुझाए थे, लेकिन अंत में सबने मिलकर ये नाम तय किया कि संविधान के अनुच्छेद एक संघ का नाम और क्षेत्र शीर्षक दिया गया। अनुच्छेद एक में कहा गया कि इंडिया जो भारत है राज्यों का संघ होगा। संविधान सभा ने इस निर्णय पर उस वक्त बहुत से सदस्यों ने आपत्ति जताई थी। कुछ सदस्यों ने इंडिया के बाद लगे कामा का विरोध प्रकट किया था। संविधान सभा के सदस्य एच वी कामत ने सुझाव दिया था कि अनुच्छेद 1.1 भारत या अंग्रेजी भाषा में इंडिया राज्यों का संघ होगा। प्राचीन ऐतिहासिक ग्रंथों और धार्मिक पौराणिक मान्यताओं के आधार पर यह कहानी सामने आती है कि देश का नाम जो है प्रतापी राजा भरत के नाम पर भारत रखा गया है। अंग्रेजों के आगमन के साथ ही उस समय हिंदुस्तान के रूप में चर्चित हमारा देश इंडस वैली मतलब सिंधु घाटी की सभ्यता के रूप में पहचाना जाता था। अंग्रेजों ने इसे इंडस वैली के लिए लेटिन में प्रयोग होने वाली इंडिया को ही हमारे देश का नाम दे दिया और ऐसे ही हमारे देश का नाम इंडिया पड़ा। तो अब ये सवाल है कि हमारे देश का जो ये नाम इंडिया पड़ा है और जिसके बहुत सारे कारण हैं, अपने देश को हमने कई नाम से बुलाया। अगर हम प्राचीन इतिहास कालखंड और पौराणिक कथाओं में देखते हैं तो इसकी भी कई कहानियाँ हमें दिखती है, जिसमें एक ऋषभदेव के पुत्र भरत से जो कहानी जुड़ती है, जो हिंदू ग्रंथ स्कंद पुराण में कहीं ना कहीं उल्लेखित है कि ऋषभदेव नाभिराज के पुत्र थे, ऋषभ के पुत्र भरत थे। इधर कई और पुराण कहते हैं कि नाभिराज के पुत्र भगवान ऋषभदेव रहे और उनके बेटे भरत रहे जो चक्रवर्ती सम्राट थे और उनका ख्याति चारों ओर फैली थी, तो उनके नाम पे भारतवर्ष पड़ा। भारतवर्ष को जम्बूद्वीप, भरतखंड, आर्याव्रत, हिंदुस्तान, हिंद, अल हिंद, यागर, फग्यूल, तिया नाझा, होड़ू जैसे कई दूसरे नामों से भी पुकारा जाता रहा। इतिहासकारों के अनुसार मध्यकाल में जब भारत पे तुर्क और ईरानी आए तो उन्होंने सिंधु घाटी में प्रवेश किया। वे स का उच्चारण हा किया करते थे और इस तरह सिंधु को उन्होंने हिंदू के रूप में पुकारा। आगे राष्ट्र का नाम हिंदुस्तान हो गया। इधर विवादित रहे और दक्षिण पंथ की राजनीति में स्तंभ रहे जो जिन जो आरएसएस से जुड़े थे, वीर सावरकर ने अपनी पुस्तक हिंदुत्व में भी इसका जिक्र किया है। तो इस पुस्तक के बारे में अलग अलग जगह जो है वो आ, हमको अलग अलग लोगों की टिप्पणी मिलती है। अभी सवाल ये है कि आरएसएस जहां सावरकर जिस परंपरा से आते हैं उसी की परंपरा में आगे जाकर मोहन भागवत वही बात कहते हैं कि भारत का नाम जो है आ, इंडिया को अब इंडिया कहने की जरूरत नहीं, भारत का हो। भारत का इंडिया नामांकन के पीछे एक और कहानी है जो इतिहास के गलियारों में यहाँ तक आती है। भारत को इंडिया हो जाने का सारा गणित यहीं से शुरू होता है और इसके पीछे सिंधु नदी का जो जो काम करती, सिंधु नदी का दूसरा नाम इंडस भी था, जबकि सिंधु सभ्यता के चलते भारत की सिंधु घाटी की सभ्यता को एक और पुरानी सभ्यता यूनान जो आज का ग्रीक है, लोग इंडो या इंडस घाटी कहते हैं या सभ्यता कहते हैं। जैसा मैंने कहा कि इंडस शब्द लेटिन से आया था और बता दें कि बाद में यहाँ पर इसका नाम इस तरह से हिंदू, सिंधु से हिंदू और इंडिया पड़ा। अभी झगड़ा इस बात का है कि ये नाम से अचानक गुरेज क्यों हो रहा है? तो गुरेज इसलिए हो रहा है कि जो विपक्षी दल है जिसमें 26-27 संगठन है, उन्होंने अपने संगठन का जो शॉर्ट फॉर्म किया उसका नाम इंडिया रखा और वो इंडिया के नाम से गठबंधन है। अब जहां जहां भी जब आप इंडिया की बात करते हैं तो कहीं ना कहीं जो भाजपा है या उससे जुड़े लोग हैं उनको लगता है कि ये हम इस संगठन की बात कर रहे हैं। तो दरअसल हम इंडिया बहुत पहले से बोल रहे हैं, ये बात अलग है कि शॉर्ट फॉर्म में हमारे यहाँ शॉर्ट फॉर्म का चलन है और शॉर्ट फॉर्म में जो संगठन बना है उसका नाम इंडिया कहा जा रहा है। तो ये ये भी ये बात उठ रही है कि अचानक से आपको भारत क्यों याद आ रहा है। आप भारत कहने में किसी को कोई बुराई नहीं। वैसे भाजपा के शासनकाल में नाम बदलने की परंपरा है। उन्होंने बहुत सारे शहरों के नाम बदले, बहुत सारी चीज़ों के नाम बदले और नाम बदलने का ये दौर लगातार जारी है। इसी में यदि देश का नाम जो कि भारत है, जिसको कि भारत हमको जान से प्यारा है, या आई लव माई इंडिया, हम दोनों को ही बहुत गर्व से कहते हैं। हम प्राउड फील करते हैं अपने आप को इंडियन कहने में। हम बाहर जाते हैं तो हम अपने देश के नाम के आगे इंडिया ही लिखते हैं, पर भारत लिखने में भी हमको कोई झिझक नहीं है। हम दोनों शब्दों को, और हिंदुस्तान भी लिखते हैं कि हिंदू है वतन है, हिंदुस्तान हमारा, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, बुलबुले हैं उसके वो गुलसिता हमारा। हम इस तरह की बात भी करते हैं। तो हम अपने देश को अलग अलग, और जब हमारा धार्मिक कथाएं होती हैं, पूजा होती है, तो हम जम्बू दीपे अपने आप को उससे भी संबोधित करते हैं।
जम्बूद्वीपे भरतखण्डे आर्यावर्ते भारतवर्षे एक नगरी है।
सवाल ये है कि हम अपने देश को किसी भी नाम से पुकारें, हमारी भावना देश को लेकर क्या है और इस नामों को लेकर अचानक ये राजनीति क्यों हो रही है। तो हम इसके पीछे जो कुछ देखते हैं तो इस समय देश में जो कुछ चल रहा है उसमें कहीं ना कहीं अब इसको कहना कि हमारी परंपरा से है, तो अगर आम्बेडकर साहब जैसे संविधान बनाने वाले और बहुत सारे लोग थे, उनको लगता था कि अब पूरी दुनिया एक ग्लोबल होने जा रही है, तो भारत चूंकि इंडिया एक नाम फेमस है तो बाहर बोलने में आसानी होगी, पर भारत भी जो है उसको आ, लोग जानते हैं, पहचानते हैं। और किसी भी देश की पहचान केवल नाम से नहीं होती। आप कोई भी नाम रख लो, पर आप किस तरह से उस नाम को जीवित करते हैं। जब संविधान सभा में बहस हो रही थी तो उस बहस में सेठ गोविंद दास, कमलापति त्रिपाठी, श्री राम सहाय, हरगोविंद पंत, हरि विष्णु कामत जैसे नेता के आपस में काफ़ी बहस हुई और काफ़ी बहस के बाद भारत को भारत या फिर इंडिया रूप में बदल दिया जाए, इसको लेकर आखिर में बहस भी हुई। और डॉक्टर, जैसा मैंने कहा कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कहा कि उस समय कहा था कि इंडिया नाम एक अंतर्राष्ट्रीय नाम है जिसे दुनिया भर में जाना जाता है और यह नाम भारत के विभिन्न भाषाओं और संस्कृतियों के भी को भी दर्शाता है, लिहाजा इंडिया भारत का वह नाम हो गया जो विश्व में जाना गया। तो ये एक कहानी है, इंडस वैली से जो बात शुरू होती है और वो सिविलाइजेशन के नाम से इसको जाना जाता है। तो अब चाहे इंडस वैली की बात हो, सिंधु घाटी की सभ्यता की बात हो, चाहे भरत के नाम से बात हो, कहीं से भी हमारे देश की के नाम में भारत, इंडिया, हिंदुस्तान, ये सब की स्वीकार्यता है और हम उसे सब लोग प्यार करते हैं। अब सवाल ये है कि विपक्षी दल और जो सत्तारूढ़ दल है वो आपस में भिड़ रहे हैं, तो ये जो भिड़ंत है ये कहीं भिड़ंत चुनाव को लेकर, लोगों को पुरानी चीज़ों से जोड़ने को लेकर, पुरानी अस्मिता के नाम पर नए नए नाम रखने को लेकर, या लोगों को मूल मुद्दे से भटकाने को लेकर। पर हाँ, निश्चित रूप से इस समय जो है वो चर्चा है और ये चर्चा जो है वो कहीं ना कहीं हमको लगता है कि हमारी अस्मिता, हमारी ऐतिहासिक धरोहर जो है और जिससे एक नागरिक पहचाने जाते हैं उसके अपने इतिहास से, संस्कृति से, सभ्यता से, वो उन सब की याद दिलाते हैं, क्योंकि हम एक देश के नागरिक हैं और पूरी दुनिया में हम जाने जाते हैं इंडिया, भारत के नाम से। तो सवाल ये है कि 2024 के लोकसभा चुनाव में जो चुनौती देना जो विपक्ष खड़ा हुआ है, जो गठबंधन है जो कि इंडिया के नाम से है, उसके, उसको लेकर यदि इनको गुरेज है तो वो गुरेज कहीं ना कहीं जो भाजपा के सांसद हैं हरनाथ सिंह यादव, उन्होंने इंडिया शब्द को हटाने को लेकर बात की और वो सर्वोच्च न्यायालय तक में गए हैं और उन्होंने कहा है कि इससे कहीं ना कहीं हमको गुलामी का एहसास होता है। तो उन्होंने ये कहा है कि सुप्रीम कोर्ट से उन्होंने अपील की है कि आप इंडिया शब्द जो है उसको, जो हमारी गुलामी का प्रतीक है, इसे हटाना चाहिए। ये उन्होंने एक बात कही। इसी तरह की बात नरेश बंसल ने की। अब इसी तरह की बात राष्ट्रपति के यहाँ से जो जी ट्वेंटी का इन्विटेशन जा रहा है उसमें हो रही है। तो देश में एक नए तरह की बहस जो है वो चालू हो गई है। अब सवाल ये है कि हम इंडिया में रहते हैं कि भारत में रहते हैं, पर हम रहते इसी देश में हैं जिसे आप चाहें कुछ कहें। मैं तो यही कहूँगा कि सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। नमस्कार।